इतनी दूर की क्यों सोचते हो? अभी वेद पढ़ो, आचार्य श्री ने कहा। उन्होंने किशोरी की ओर देखा। वह उदास सा लग रहा था। आचार्य श्री ने उसको उदास देखा तो कहने लगे कि अभी से अपराध बोध हो रहा है तो एक बात ध्यान रखो। कुमारिल भट्ट ने वैदिक धर्म की रक्षा के लिए बौद्ध विहार में बौद्ध भिक्षु से शिक्षा ली थी। बौद्ध ग्रंथों का अध्ययन किया था। उस अध्ययन के आधार पर ही बौद्ध मत में आ गई जड़ता और मतवाद का खंडन किया था। फिर गुरु के प्रति हुए अपराध का प्रायश्चित भी किया था। बहुत चिंतित हो तो अपने लिए भी ऐसा मार्ग सोच सकते हो, लेकिन निश्चिंत रहो, तुम्हारे सामने किसी प्रकार की दुविधा आएगी नहीं। प्रसंग अठारह, सिद्धलोक में प्रवेश। अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ से अखंड ज्योति और साहित्य के संपादन का दायित्व माताजी संभालने लगी थीं। यह दायित्व पूरी तरह वही निभा रही थीं। इस बीच आचार्य श्री दक्षिण भारत का एक दौरा करके आ गए थे। आचार्य श्री अभी कुछ महीने मथुरा ही थे, लेकिन उन्होंने व्यवस्था से अपने आप को अलग कर लिया था। अधिक समय वे आर्ष साहित्य के अनुवाद, संपादन और प्रकाशन की व्यवस्था में लगा रहे थे। 1960 की वसंत पंचमी से पहले की कोई तिथि थी। भूदान आंदोलन के प्रणेता और पूरे देश की पैदल यात्रा पर निकले आचार्य विनोबा भावे का एक प्रतिनिधि आचार्य श्री के पास आया। वह संदेश लाया था कि विनोबा जी उनसे भेंट करना चाहते हैं। वे पदयात्रा पर हैं, इसलिए स्वयं चलकर मथुरा तक नहीं आ सकते। आप ही उनसे मिलने चलें तो बेहतर होगा। विनोबा जी उस समय हिमालय की यात्रा संपन्न कर पंजाब में गए थे। पंजाब की यात्रा वे पहले भी कर चुके थे। यह दोबारा प्रवेश था। यहाँ से उत्तर प्रदेश होते हुए वे मध्य प्रदेश के लिए निकलने वाले थे। विनोबा जब कश्मीर में थे, तभी उन्हें मशहूर डाकू मान सिंह के पुत्र तहसीलदार सिंह का एक पत्र मिला था। तहसीलदार सिंह तब इलाहाबाद की नैनी जेल में था। उसे फांसी की सजा सुनाई जा चुकी थी। तहसीलदार सिंह ने किसी के हाथों विनोबा तक यह पत्र पहुंचाया था कि वह मरने से पहले विनोबा के दर्शन करना चाहता है। विनोबा ने अपने प्रतिनिधि यदुनाथ सिंह को बातचीत के लिए भेजा। यदुनाथ सिंह नैनी गए। वहां और डाकुओं से भेंट की। उनसे मिलने के बाद यदुनाथ चंबल के बीहड़ों में गए। वहां डाकुओं ने उनके सामने प्रस्ताव रखा कि विनोबा यदि इस क्षेत्र की यात्रा करें तो कई बागी डाकू आत्मसमर्पण कर सकते हैं। नैनी और चंबल की यात्रा कर लौटे यदुनाथ सिंह ने पूरा वृत्तांत सुना और विनोबा इसकी संभावनाओं पर विचार करने लगे। उन्हें हृदय परिवर्तन के मंत्र से डाकू समस्या का समाधान दिखाई देने लगा।
इसी क्रम में वे समाज के विभिन्न क्षेत्रों में काम कर रहे मनस्वी व्यक्तियों से मिल रहे थे। उनसे विचार विमर्श भी करना चाहते थे। विनोबा जी उत्तर प्रदेश होते हुए मध्य प्रदेश की यात्रा पर जाने वाले थे। उत्तर प्रदेश की यात्रा में मथुरा और आगरा भी उनकी सूची में था। विनोबा जी को यह पता लग गया था कि आचार्य श्री वसंत पंचमी के बाद अज्ञातवास पर जाने वाले हैं, इसलिए उन्होंने पंजाब में ही भेंट का कार्यक्रम बना लिया। आचार्य श्री को बुलाने के लिए अपना प्रतिनिधि भेज दिया। आचार्य श्री ने विनोबा के निमंत्रण को तुरंत स्वीकार कर लिया। यह भी नहीं पूछा कि भेंट में किस विषय पर चर्चा होनी है। दिसंबर अंत की किसी तारीख को वे करनाल के लिए रवाना हुए। यह इलाका इन दिनों हरियाणा में आता है, लेकिन तब यह पंजाब का ही हिस्सा था। विनोबा इसी क्षेत्र की पदयात्रा कर रहे थे। आचार्य श्री से विनोबा की भेंट रास्ते में ही हुई। वे पिछला पड़ाव रीठापुर छोड़ चुके थे और करनाल से कुछ ही मील दूर किसी गाँव की यात्रा पर थे। आचार्य श्री पद यात्रा में शामिल हो गए। दोपहर करीब ग्यारह बजे बाबा ने एक स्थान पर पड़ाव लगाया। सामूहिक प्रार्थना के बाद वे पंचायत घर के एक कमरे में चले गए। यह उनके विश्राम का समय था। उन्होंने आचार्य श्री को भी उसी कक्ष में बुलाया और चर्चा करने लगे। आचार्य श्री ने बहुतेरा कहा कि आप आराम करें, बाद में बात हो जाएगी। बाबा कहने लगे कि आराम का अर्थ शरीर को थोड़ा ढीला छोड़ देना है, सो जाना नहीं और अपने प्रिय विषयों पर चर्चा करने से मन मस्तिष्क को भी आराम मिलता है। इससे हम थकते नहीं हैं। बातचीत शुरू हुई तो विनोबा भावे यदुनाथ सिंह की चंबल यात्रा, वहाँ के डाकुओं की पेशकश और उस क्षेत्र के इतिहास भूगोल की चर्चा करने लगे। आचार्य श्री ने भी बीच में अपनी बात कही। विनोबा कह रहे थे कि डाकुओं को सुधरने का अवसर देना चाहिए। वे हथियार रखते हैं और नेक चलने का भरोसा देते हैं तो अब तक के अपराधों के लिए उन्हें मामूली दंड दिया जाए। जिनके खिलाफ बटमारी और छोटी मोटी डकैती के अपराध हैं, उन्हें माफ़ कर दिया जाए। आचार्य श्री को संदेह था कि राज्य सरकार या प्रशासन इस तरह क्षमादान करेगा। विनोबा ने कहा कि सरकार और प्रशासन से निवेदन किया जा सकता है। उनका कहना था कि कोई भी व्यक्ति जन्म से डाकू नहीं होता। यह तो शोषण, कंजूसी, क्रूरता और संवेद संवेदनहीनता का परिणाम है। यदि हम डाकुओं के साथ प्रेम का व्यवहार करें, उनके प्रति दया और क्षमा का भाव रखें और सामाजिक जीवन में समरस होने के लिए तैयार करें तो समस्या आसानी से हल हो सकती है। इस चर्चा में आचार्य श्री ने क्षमादान से असहमति जताई। उनका कहना था कि जिसने अपराध किया है, उसे दंड मिलना ही चाहिए।
यह भी ठीक है कि दंड नहीं चाहने वाला व्यक्ति स्वयं प्रायश्चित करे, लेकिन समाज के प्रति अपराध करने वाले को क्षमा नहीं किया जाए। उनका कहना था कि अपराध को क्षमा कर देने से एक गलत परिपाटी जन्म लेगी। माफ़ी मांगकर छूट जाएँगे, यह सोचकर दूसरे लोग अपराध में भी प्रवृत्त हो सकते हैं। विनोबा का कहना था कि आप आचार्य हैं। आपको विदित होगा कि प्राचीन काल में भी हृदय परिवर्तन के बाद क्षमा का विधान रहा था। वाल्मीकि और अंगुलीमाल इसके सबसे बड़े उदाहरण हैं। क्षमादान का दोष। आचार्य श्री ने कहा कि वे घटनाएँ अपवाद थीं। इसके अतिरिक्त उन्होंने बाद में घनघोर प्रायश्चित भी किया था। डाकुओं को क्षमा के बाद हम तो उन्हें सम्मानित जीवन का अवसर दे रहे प्रतीत होते हैं। सुनकर विनोबा चुप रहे। उन्होंने बताया कि संपूर्णानंद जी और कैलाशनाथ काटजू ने इस विचार को बहुत पसंद किया है। संपूर्णानंद तब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे और कैलाशनाथ काटजू मध्य प्रदेश के। दस्यु समस्या मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश दोनों प्रांतों की समस्या थी। दोनों को लग रहा था कि विनोबा के प्रयत्नों से इस समस्या के समाधान में कुछ सहायता ही मिलेगी। पूरी तरह हल नहीं हुई तो कुछ अंकुश तो लगेगा ही। विनोबा ने दूसरे राजनेताओं के मत से भी आचार्य श्री को अवगत कराया। आचार्य श्री ने कहा कि भगवान करे इन उद्देश्यों की प्राप्ति हो। आपके प्रयत्न महान हैं। संत महात्माओं के स्वभाव के अनुरूप ही हैं, लेकिन इन प्रयत्नों की सफलता में कुछ खतरे भी हैं। क्षमा मिल जाने के बाद डाकू रहेंगे तो ग्राम समाज में ही उनका रौब दाब भी रहेगा। आपको क्या यह नहीं लगता कि न्यायिक प्रक्रिया पूरी किए बिना वे सामान्य नागरिक की तरह स्वीकार कर लिए गए तो भविष्य में उनका राजनैतिक उपयोग भी हो सकता है? पूछने पर आचार्य श्री ने स्पष्ट किया कि राजनैतिक उपयोग से आशय चुनाव आदि के समय बागियों के रौब दाब का इस्तेमाल है। लोगों को अपने पक्ष में वोट डलवाने के लिए उनकी स्थिति का उपयोग किया जा सकता है। विनोबा ने इस आशंका को सही माना, लेकिन मैं इस आधार पर क्षमादान को स्थगित करने के पक्ष में नहीं हूँ। साथ ही यह भी कहा कि किसी भी सत्कार्य के साथ कुछ न कुछ अनिष्ट आशंकाएँ भी जुड़ी ही होती हैं। आचार्य श्री ने उनके आत्मसमर्पण अभियान के लिए एक बार फिर अपनी शुभकामनाएँ दी। विचार विमर्श का क्रम समाप्त हुआ। उस क्रम को पूरा करने से पहले विनोबा ने बागियों के लिए दंड और प्रायश्चित का समन्वित सूत्र निकाला। आचार्य श्री से देर तक वे गायत्री परिवार, सहस्त्र कुंडीय महायज्ञ, आश्रम और वेद उपनिषदों के अनुवाद प्रकाशन आदि के आदि कामों के बारे में चर्चा करते रहे। उन्होंने कहा कहा भी कि वेदादि शास्त्र पूरे हो जाएँ तो उनका एक सेट मेरे लिए सुरक्षित रखिएगा।
उसकी पेशगी अभी रख लें, कहते हुए उन्होंने अपने एक कार्यकर्ता को बुलाया। उससे इक्यावन रुपए लाने के लिए कहा। आचार्य श्री ने कहा, इसकी आवश्यकता नहीं है। वेद उपनिषदों के प्रति हम लोग अपनी ओर से आपको भेंट करेंगे। उसे गायत्री माता के प्रसाद के रूप में स्वीकार कीजिएगा। आचार्य श्री उस यात्रा में कुछ देर साथ रहे, फिर जिस तरह आए थे उसी तरह मथुरा के लिए वापस रवाना हो गए। आचार्य श्री ने अज्ञातवास के लिए जिस तिथि को प्रस्थान किया, उसकी घोषणा नहीं की थी। मथुरा से रवाना होने के बाद, होने की बात कई लोगों को पता थी। उसके बाद हरिद्वार ऋषिकेश तक की सूचना भी संबंधित परिजनों को प्रायः थी ही। उसे हिमालय की यात्रा की पूर्व पीठिका कह सकते हैं, लेकिन अज्ञातवास में उसे भी नहीं गिना जाता। यात्रा आरंभ होती है ऋषिकेश से आगे बढ़ने पर। उसके बाद लोगों को उतना ही पता है जितना आचार्य श्री ने बताया। आचार्य श्री के साधक परिकर का इससे आगे संपर्क नहीं रह गया था। जानकारी भी उतनी ही मिलती थी जितनी आचार्य श्री ने स्वयं बताई। आमतौर पर लोग गंगोत्री भी होते हुए यमुनोत्री की यात्रा करते हैं। आचार्य श्री ने पहले यमुनोत्री की यात्रा की, उसके बाद उत्तरकाशी होते हुए गंगोत्री, फिर गौमुख और उसके बाद हिमालय के हृदय प्रदेश में जाने का क्रम बनाया। उन्हें गौमुख तक की यात्रा का ही मार्ग मालूम था। यमुनोत्तरी के उस क्षेत्र में एक छोटा सा झरना है। उस झरने का जल पर्याप्त शीतल है। उज्जवल हिम के रंग का वह जल गंगा की उपस्थिति दर्शाता है। इस झरने के बारे में किंवदंती है कि महर्षि असित के लिए गंगा ने अपने आप को स्वयं यहाँ प्रकट किया था। अति प्राचीन काल में महर्षि असित यहाँ यमुनोत्तरी में आश्रम बनाकर रहते थे। वे प्रतिदिन स्नान के लिए गंगोत्री जाते। स्नान के बाद वापस यहाँ आश्रम में आ जाते और शेष दिन पूजा आराधना करते रहते। यमुनोत्तरी से गंगोत्री की दूरी करीब 40 किलोमीटर दूर है। इतनी दूर आने और जाने की बात पर किसी को सहसा विश्वास नहीं भी हो सकता है। लोग कहते हैं कि असित ऋषि प्रतिदिन इतनी दूर आते और वापस जाते थे। संभव है उन्होंने कोई छोटा रास्ता तलाश रखा हो कि उस कारण ज़्यादा देर नहीं होती हो। यमुनोत्री में गंगा जल। यमुनोत्री में पूजा पाठ कर रहे एक स्वामी योगानंद ने इस अंतर कथा का खुलासा किया। कथा के अनुसार महर्षि असित वृद्ध हो गए तो इतनी दूर आना जाना उनके लिए कठिन हो गया। उन्हें आने में कठिनाई होते देख गंगा ने स्वयं अपने आप को यहाँ प्रकट कर दिया।
गंगा के उज्जवल पानी का वह झरना आज भी बह रहा है। झरने में स्नान कर रहे कुछ लोगों ने इस कथा पर संदेह किया। योगानंद ने उन्हें समझाया कि तब से सब कुछ संभव है बच्चा। निष्ठापूर्वक आराधना की जाए तो आराध्य अपने नियम बदल सकता है। पचास साठ किलोमीटर आने जाने की बात पर भी योगानंद ने समझाया कि पंद्रह बीस किलोमीटर तो आज भी लोग आसानी से चल सकते हैं। यातायात के साधन सुलभ हो जाने के बाद तथा जीवन शैली बदल जाने के कारण भी लोगों की चलने फिरने की आदत बदली है। भविष्य में लोग पाँच सात किलोमीटर भी शायद ही चल पाएँ। आचार्य श्री ने इस चर्चा में एक स्पष्टीकरण और किया। उन्होंने कहा कि चित्रकूट, मंदाकिनी और कामदगिरी की यात्रा करें तो देखेंगे कि भगवान राम जहाँ विश्राम करते थे, सीता रसोई वहाँ से आठ दस मील दूर है। स्फटिक शिला भी इतनी ही दूर। मीलों और कोसों दूर तक चलने का अभ्यास प्राचीन काल में रहा है। अभी गाँव में या आदिवासी इलाकों में लोग मीलों पैदल चलते ही हैं। यमुनोत्तरी में जगह जगह गर्म और ठंडे पानी के कुंड हैं। कुछ कुंडों का पानी इतना गर्म है कि लोग चावल, आलू आदि कपड़े में बांधकर उनमें डाल देते हैं और कुछ देर बाद निकालते हैं तो वे पके हुए मिलते हैं। कालिंदी गिरी से पिघल कर गिरता हुआ जल कई धाराओं में गिरता है। कालिंद पर्वत से निकलने के कारण ही यमुना को कालिंदी कहते हैं। पानी बहुत ठंडा है। अप्रैल, मई के महीने में भी वहाँ इतनी ज़्यादा सर्दी थी कि झरनों का पानी कई बार जमता और पिघलता था। यमुनोत्तरी का क्षेत्र बहुत संकीर्ण है। शिखर पर भी वह चारों ओर की ऊंचाई से इस तरह घिरा हुआ है कि कोई बड़ा भवन नहीं बनाया जा सकता। यमुना का मंदिर भी बहुत छोटा बना हुआ है। वहाँ स्नान पूजा करने के बाद आचार्य श्री ने उत्तर काशी की राह पकड़ी।